नमस्कार दोस्तों आज आपका गीता कुकेंग वल में स्वागति जिन लोगों ने मुझे अभी तक सब्सक्राइट लाइक में क्या है प्लीज सब्सक्राइट लाइक करना है जिन लोगों ने पहले से मुझे सब्सक्राइट लाइक क्या है उनका देलशी शुक्रिया और धन् आज बें जाले करेला और जो बच्चे लोग नहीं करके बच्चे लोग खाते रहे आज हम इसको कडव पर निकाल देगे इसके लगा को मैं आपको छीरट बता है दोस्तो के साकडव पर निकालना पड़ता है नेर रिफशेस्बस अब को बता रही यह आगे की चाल और अच्छी धो के सुका के कट्टिंग करना कि मैंने पहले कट Ini करके टाइम जाद हो जाता है भी मैं जिली चाहर से घ्ल होगा यह गन्याया पानी हो जाए गशना है यह यह अ Cross Taking अभी मैंने एक चम्मत बड़ा और आधा चम्मत इसे मैंने नमक डाल देना है और अच्छी तरह से हिला लेना है नमक में हिलाना है दोस्तों अच्छी तरह से क्योंकि नमक का क्या होगा पानी हो जाएगा और करेले में पुरा कड़वपन भाहर निकाल देगा नमक अब अच्छी तरह मीक्स हो गया दोस्तों अब इम इसको आदे गंटे के लीए छोड़ देते इसके पाने बढ निकल जाएगा आधा गंटा हो गया है दोस्तों अब आपने देखना है पानी पुरा निकल गया है कितना पानी निकल गया है इसमें पुरा कड़वा पर निकल गया हमारा करेले का अभी हम थोड़ा इसको साइड रख लेगे करेले में क्या क्या सामगवी लगने वाली है दोस्तों मैंने दो बड़े प्यास कटिंग करके रखा है नी चौप करके रखा है काश्मीरी मिर्ची पाउडर ली हुए हल्दी निम्बुका रस शकर धनिया और ऑईल अभी हमने करेला ले लिया है दोस्तों पुरा पानी हातों स कि में बतार एसा हतों से पुर्रा निचोड देना है यानि कि जो हमारा जो एश्ट्रा नमक होगा करेले में वो पुरा निकल जाएगा इदम अच्छी तरस से निचोड देना है ओके अभी जो एश्ट्रा पानी है हम दीस में निकाल देगे अभी नेक्स प्रोसेस अभी हम इसके पानी आड़ करेगे जो हमारा एक्ष्ट्रा नमक हमने डाला था मतलब जादा तो इससे क्या नमक निकल जाएगा और कड़ा पन भी अच्छी तरस से निकल जाएगा देखो हमने नमक आधे गंटे विजो कि इतना सॉफ्ट होगा हमार इससा अभी हाथों से और निकल देगे एश्ट्रा नमक निकाल देगे हम लोग दोग दोश्त्रा हाथों से एससा पूरा पानी निकल देना है निकोड देना है इसमें पानी ने जागे थोड़ा भी कि कि के अभिए बावल में रखेंगे कि सब करेले हम लोग इसे कर लेते एक अभिने से अभुक्षे पुरा पाजि क्रोद्वाragon कि अचिएल देगे अब यह ओई हमारा थोड़ा गरम होना चाहिए अच्छी तरह से नेक चेक करना है थोड़ा नई गरम होना बाकी है यह इतना टेस्टी लगता है दूस्तों बहुत अच्छा लगता है और इसमें कड़वापन ने रहता है कि हमने नमक के पानी में पूरा उसका कड़वापन निकाल दिया हुआ है तो इससे क्यादा बच्चे लोग भी खाते है और हम उंको सेट के लिए भी बहुत अच्छी रहती है करेला अभी हम गरम हो गया ऑई अभी इसकंदर करेला चोड़े गए पूरा पानी यहनी ग्राय कर अच्छी तरह से चलाते रहेगे वो गयाशी फ्लेम खास्ती रखनी फ्लो नहीं रखनी है अच्छी तरह से इला लेना है दोस्तो तो पांच मेंट के लिए इसे ही छोड़ देगे पांच ग्यास पे पांच मेंट हमने हो गया है दोस्तो अब इसको निचे से देखेंगे देखो करेले का कलर और क्यास का कलर अच्छा थोड़ा सुने रहा होना चाहिए बाद में आप सब इसे अंदर अपना मिर्ची हल्दी यह सब डालेगे जो मने लिया था सामगरी आपको मेरा वीडियो अच्छा लागा तो प्लीज सब्सक्राइब लाइक करना मत धुनना है दोस्तों के साथ भी शेयर करना है दोस्तों देखो प्यास का कलर भी सुने रहा रहा है भी धरे धरे करके प्लाइब रहा है अब इस सिम्गर थोड़ा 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 तो फल्डी डालेगे खिला लेगे, सल्दी से, अभी हमारा परिला दुको अभी इसके द्राम, देड़ चमचे से मिर्शी आड़ करेगे, मिमो का रस, अच्छी तरह से हिला लेगे, काश्मिली मिर्ची कलर आने के लिए लिए यही यूज़ करती है, इससे क्या थे तिखाने होता है, इससे कलर भी अच्छा आती है, और टेज़ भी अच्छा आती है, सबजियों को, और दिखने में भी सुनेरी लगती है, अच्छी तरह से हिला लेना है, दो मिर्च को ढख देगे, अच्छी तरह से हिला लेना है, तिल पुरा छूड़ गया है, को समझना है कि करेल हमारा हो गया है, अभी हम इसके अंदर शक्कर आड़ करेंगे देड़ चमब जीसा, आपको मिठा नेचे तो आप नहीं डाल सकते पन ऑप्शन दे रहे हूं, तो ये शक्कर डालने से अपनी तेज़ अच्छा आएगी करेल को, बच्चे जो ने खाते ब अच्छे वह भी खाते रहे जाएगे, अंग्या चाटते रहे जाएगे, अभी हम थोड़ी शक्कर को पुरा पिखनने देगे, अच्छे तरह से, अभी और दकन लगागे पाच मिंट के लिए, पाच मिंट हो गया है दोस्तों, उमने देखने है, वाउ, पुरा धन्या सिकत हमारी करेजी सब्जी रेडी हो गई है दोस्तों है इदन हinas 8 अभी हम इसको सर्विसीं सीख्लेट में ले लेते हैं, करेला अच्छी तरह час हो गया हमारा, अभी हम सभी सिक मेय डेते हैं इसको मैं देखाई दोस्तों मैंने किसे खटा मीटा करे लिए कि सबजी बनाई दोस्तों बच्चों को भी बहुत अच्छा लगेगा जो नहीं बच्चे खाएगे वो भी खाते रहे जाएगे दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज सब्सक्राइब लाइक करना बुलना दोसों दोस्तों के साथ शेर करना और बेलाइकन वेड़ों कितलना धन्यवाद दोस्तों